period miss होने के पेले अगर pregnancy test को कर लिया जाए तो कितना percent chance होता है pregnancy test का result सही आने का दोस्तों आज की इस वीडियो में इसी सवाल का जवाब मैं आपको देने वाला हूँ वो भी बहुती simple से example के जरिये जिससे आप आसानी से समझ जाएंगी कि period के पेले pregnancy test करने पर result सही आता है या गलत आता है अगर सही आता है तो कितने percent chances होते हैं उसके सही आने के या फिर पूरा गलत आता है तो दोस्तो इस बात को समझने से पेले आपको एक बात को समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है तब ही आप इस बात को समझ पाएंगी और वो बात ये है कि pregnancy test kit जो होता है वो किस basis पर काम करता है कैसे हमें बताता है कि हम pregnant है या नहीं तो दोस्तो ये process स्टार्ट होती है uterine lining पर fertilize AK implant होने के बाद एक हार्मोन के release होने पर जी या दोस्तो ये ही वो main हार्मोन होता है जिसके जरी हमें पता चलता है कि हम pregnant है या नहीं और दोस्तो इस हार्मोन का नाम होता है human chorionic gonadotrophin hormone जिसे हम short में SCG हार्मोन केते हैं अब ये जो pregnancy test kit होती है ये इनी हार्मोन को map कर हमें result बताती है कि हमारा result positive है या negative दोस्तो ये हार्मोन हर 2-3 दिन में दोगना हो जाते हैं इसलिए दोस्तो कहा जाता है कि pregnancy test का जब भी use करना होना तो सबसे best time होता है period miss होने के लगबग 4-5 दिन बाद pregnancy test को अगर use करेंगे तो वो एकदम accurate result बताएगा और ये डोक्टर केते हैं अब डोक्टर ऐसा क्यों केते हैं और हमें तो period से पहले check करना है तो क्या period से पहले check कर लेंगे तो क्या result सही नहीं बताएगा इस सारे confusion को अब मैं आपके सामने एक example के जरिये दूर करने वाला हूँ तो दोस्तों मान लो कि दो type की लड़किया है एक का नाम है वर्षा और दूसरी लड़की का नाम है रेखा अब इन दोनों को pregnancy test करना है लेकिन वर्षा को pregnancy test जल्दी करना है वो भी period के पहले क्योंकि उसके कुछ कोई personal problem हो सकते हैं लेकिन रेखा को pregnancy test जल्दी करने की कोई ज का शरीर अंदर से अलग-अलग होता है और SCG हार्मोन जिसे माप कर pregnancy test का पता लगाया जाता है वो हर लड़की में अलग-अलग गती से उत्पन होते हैं अब दोस्तों मान लो 50% लड़किया वर्षा की केटेगरी में आती है जिनके शरीर के अंदर ये SCG हार्मोन उतना से रिलीज नहीं हो पाता जितना की होना चाहिए और दूसरे टाइप की जो 50% लड़किया होती है मान लीजिए वो रेखा की केटेगरी में है जिसके शरीर के अंदर ये SCG हार्मोन बहुत तेजी के साथ रिलीज होता है अब दोस्तों ऐसी situation में अगर period मिस होने के पेले pregnancy test क को हम करेंगे तो जो लड़किया वर्षा की केटेगरी में आती है जिनके अंदर शरीर के अंदर SCG हार्मोन का इस्तराओ इतना तेजी से नहीं होता है तो वो period के मिस होने के पेले अगर pregnancy test kit करती है तो उनके chances बहुत कम आते हैं कि pregnancy test का result उनको सही दिख जाए positive या negative कुछ भ उस level तक नहीं पोचेगा शरीर के अंदर जहां से pregnancy test kit आसानी से उसे map कर हमें result शो कर दें तब तक pregnancy test kit भी useless होता है लेकिन वहीं दूसरे टाइप की लड़किया ऐसी भी होती है रेखा की केटेगरी में जिसमें हमने बताया है उनमें contact में आने के दो या तीन बाद ही SCG हार् बहुत तेजी के साथ release होने लगता है तो ऐसी situation में period में सोने के पेले अगर रेखा की category की लड़किया pregnancy test kit को use करती है तो उनको result सही मिल सकता है जी हां दोस्तो अब दोस्तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो हम बीच में फस गए मतलब करें या ना करें क्योंकि किसके शर situation से निकलने का एक simple सा फंडा ये है कि अगर आपको बहुत जल्दी ही pregnancy test यूज करना है तो आप pregnancy test kit को ज़्यादा तवज्जु ना देकर डोक्टरी जाच की और अपना रुक अपना सकती है जी हां दोस्तो डोक्टरों के पास ऐसे बहुत से fast तरीके होते हैं जिसके जरिये वो आपको आसानी से बता सकते हैं वो भी period के miss होने के पेले ही आपको बता सकते है 100% guarantee के साथ कि आप pregnant है या नहीं लेकिन अगर आप फिर भी चाहती हैं कि आपको pregnancy test kit का यूज करना है तो उस situation में हमारी तुराई यही होगी कि period miss होने के बाद 4-5 दिन बाद ही आप pregnancy test kit को य test होगा तो दोस्तों यही थी हमारी आज की जानकारी जिसमें एक बहुत ही important जानकारी में अपनी सारी प्यारी भेनों के लिए लेकर आया हूँ उमिद करता हूँ कि यह जानकारी आपके लिए किसी भी तरह के से helpful रही होगी अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीड सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जैरो दबा देना धन्यवाद दोस्तों